hy everyone, आप सभी का स्वागत है naveen dahiya YouTube channel में। MDU की तरफ से एक नोटिफिकेशन आया है आपके रीअपियर फॉर्म्स को लेकर। MDU की तरफ से काफ़ी कोर्सेज के आपके रीअपियर के फॉर्म ओपन हुए हैं और जो आपके एग्ज़ाम की डेट होगी, कब से आपके एग्ज़ाम स्टार्ट होंगे वो भी यहाँ पर है। लास्ट डेट क्या है विदाउट लेट फीस और प्लस लेट फीस कितनी लगेगी आपकी 500 रुपये के साथ और 1000 रुपये की लेट फीस कब तक लगेगी, ये सब इस वीडियो में हम डिटेल में देखेंगे। ठीक है, तो चलिए हम देखेंगे अभी जो यूजी कोर्सेज के जो रेगुलर कोर्सेज होते हैं, बीए, बीएससी, बीकॉम, ठीक है, बीएससी स्पोर्ट्स साइंस से हैं, होम साइंस से हैं, इन सब चीज़ों के लिए आपके ये हैं आपके first, third, fifth regular and reappear improvement and 6 sem only reappear के लिए फॉर्म है। आपके जो एग्ज़ाम होंगे वो 30 जनवरी से स्टार्ट होंगे। ये एक टेंटेटिव डेट यहाँ पर दी गई यूनिवर्सिटी के द्वारा। और जो लेट फीस होगी, विदाउट लेट फीस वो लगेगी आपकी 15 दिसंबर तक और 500 रुपये लेट फीस होगी आपकी 22 दिसंबर तक और 30 दिसंबर तक आपकी 1000 रुपये लेट फीस देकर आप अपने फॉर्म अप्लाई कर सकते हो। और जो टेंटेटिव डेट शीट है वो आपकी, मतलब जो एग्ज़ाम की डेट दी गई है टेंटेटिव, वो 30 जनवरी दी गई है। ठीक है, उसके बाद यूजी 4 ईयर जो कोर्सेज हैं उनके लिए भी जो इंटीग्रेटेड कोर्सेज हैं, जैसे बीए बीएड है, बीएससी बीएड है, बीकॉम बीएड है, ये इंटीग्रेटेड कोर्सेज हैं यहाँ पर। और बी फार्मेसी के लिए भी है, एलएलबी के लिए भी है, पीजी 2 ईयर कोर्सेज के लिए भी यहाँ पर दिया गया है, MA, MSc, MCom, MPEd third semester के लिए रेगुलर रीअपियर इम्प्रूवमेंट के लिए होंगे। एमएड 2 ईयर के लिए भी है जो third sem regular and reappear, fourth sem only reappear. तो अपने सेमेस्टर देख लीजिएगा और अपनी क्लास देख लीजिएगा। उसके बाद देखिए हम बात करते हैं बीएड की। B.Ed 2 ईयर प्रोग्राम के लिए जो सेकेंड ईयर के रीअपियर के फॉर्म यहाँ पर अप्लाई होंगे, ठीक है, ओनली रीअपियर और only second year, first year के रीअपियर के फॉर्म यहाँ पर अप्लाई नहीं हो रहे हैं। 30 जनवरी आपके एग्जाम की डेट शीट यहाँ पर टेंटेटिव डेट यहाँ पर दी गई है। 15 दिसंबर तक आप विदाउट लेट फीस अप्लाई कर सकते हो अपने फॉर्म्स को। 22 दिसंबर तक आप अप्लाई कर सकते हो 500 रुपये, 30 दिसंबर तक आप अप्लाई कर सकते हो 1000 रुपये के साथ। ठीक है, तो ये बीएड के लिए स्कीम है। ठीक है, उसके लिए और भी कोर्सेज हैं, और पीजी कोर्सेज हैं, यूजी के कोर्सेज हैं। और यहाँ पर यूजी एंड पीजी जो डिस्टेंस वाले स्टूडेंट है थर्ड सेमेस्टर के, वो यहाँ पर अप्लाई कर सकते हो, ये फ्रेश के लिए है। और जो यूजी पीजी सेमेस्टर है और जो ओल्ड स्टूडेंट्स हैं जिनका सेमेस्टर सिस्टम नहीं था, और जो रेगुलर जो स्टूडेंट्स हैं और प्लस जो डीडीई के स्टूडेंट्स हैं डिस्टेंस के, जिनका एक साल में एक बार एग्ज़ाम होता है, उनके भी यहाँ पर फॉर्म फिलअप होंगे। ठीक है, तो आप यहाँ पर अपना कोर्स देख लीजिएगा, किसने किस कोर्स में अपना एडमिशन लिया हुआ है और किस कोर्स के आपके रीअपियर के फॉर्म होंगे। और यहाँ पर B.Ed 2 year courses के जो regular and reappear second year के जो एग्ज़ाम होंगे वो 2 जुलाई से स्टार्ट होंगे, ठीक है। और यहाँ पर साथ साथ आपकी एग्ज़ाम की डेट और प्लस आपके फॉर्म अप्लाई होने की क्या क्या डेट है वो सब यहाँ पर मेंशन की गई है। जिसको जो भी देखना है आप इस नोटिफिकेशन से देख सकते हो। और जो फर्स्ट ईयर की डेट शीट आएगी, फर्स्ट ईयर की जो डेट आएगी वो अलग से आ जाएगी, नहीं तो फर्स्ट ईयर और सेकंड ईयर साथ में ही आपके एग्ज़ाम होते हैं B.Ed के। तो ये आपकी टेंटेटिव डेट शीट है, रेगुलर स्टूडेंट्स के लिए भी है और रीअपियर वाले स्टूडेंट्स के लिए जिन्होंने रीअपियर के लिए फॉर्म अप्लाई करना है। तो ये था आपके लिए कंप्लीट डिटेल्स। आप इस वीडियो को देख सकते हो एंड तक और अपने फ्रेंड्स के साथ भी इस वीडियो को शेयर कर सकते हो, ठीक है। और किसी भी कोर्स में अगर आपको एडमिशन लेना है, यूजी पीजी में, B.Ed में एडमिशन लेना है तो आप मुझसे कांटेक्ट कर सकते हो। कॉन्टैक्ट नंबर आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो B.Ed से रिलेटेड कोई भी अपडेट पाने के लिए, कोई भी जानकारी पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और अपने फ्रेंड्स के साथ ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो शेयर करें, ठीक है। Thank you. और आज के लिए तो बस इतना ही, मिलते हैं फिर नेक्स्ट वीडियो में।